स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों क्या आप जानते हैं Mutual Funds के अंदर सबसे बेहतरीन तरीका हमारे पास क्या है जिससे हम कम पैसे निवेश करके कम टाइम में अपने बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाएं? क्योंकि जॉब के साथ या फिर कोई हम बिजनेस करते हैं उसके साथ हमारी कोई ज़्यादा इनकम नहीं होती है, लेकिन फिर भी हम एक निवेश प्लान करना चाहते हैं। कुछ पैसे सेविंग करके ही अगर हमारा टारगेट है पैसे को निवेश करने का, तो हमें कहाँ पर पैसे को निवेश करना चाहिए? क्योंकि अगर आप बैंक आरडी में या फिर किसी स्मॉल सेविंग स्कीम में पैसे को निवेश करते हैं तो ब्याज दर बहुत ज़्यादा कम होती है। लेकिन अगर आप अपने पैसे पर रिस्क लेते हैं और निवेश करते हैं किसी ऐसे प्लान में जहां पर आपको रिटर्न अच्छा मिल जाए, तो फिर आप कम पैसे मंथली निवेश करके भी बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाते हैं। दोस्तों आज हम आपके लिए एक ऐसा ही फंड लेकर आए हैं जो एक बेहतरीन Mutual Fund plan है, जिसके अंदर अगर आप साढ़े चार हजार रुपये मंथली एस I P के थ्रू निवेश करते हैं और आपका टारगेट अगर एक बड़े फंड बनाने का है तो आप सिर्फ कुछ सालों के बाद ही साढ़े चार हजार रुपये मंथली एस I P से एक करोड़ सोलह लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। लेकिन इसके साथ आपको ये देखना होगा कि जिस Mutual Fund plan के अंदर आप अपने पैसे को निवेश कर रहे हैं उसमें रिस्क कितना है और आप जो पैसा निवेश कर रहे हैं उसका टाइम पीरियड आप कितना रखना चाहते हैं। क्योंकि लगातार Mutual Funds में हमें रिटर्न काफ़ी ज़बरदस्त मिले हैं और अभी कोई भी एक बड़ा इवेंट मार्केट में नजर नहीं आता है जिससे हमें कोई बड़ा करेक्शन मिल पाए। दोस्तों लगातार पिछले चार साल से मार्केट में ज़बरदस्त रिटर्न मिला है और अभी Nifty, bank Nifty, Sensex, small cap या फिर हम मिड कैप इंडेक्स की भी बात कर लें, सभी इंडेक्स अपने ऑल टाइम हाई पर हैं। लेकिन यहाँ से मार्केट में अगर हमें एसआईपी के थ्रू पैसे निवेश करना है तो रिस्क भी कम हो जाता है और हमारा टारगेट जो है एक बड़े फंड बनाने का, उसे भी हम कम पैसे निवेश करके पूरा कर सकते हैं। मंथली बेसिस पर अगर हम एसआईपी के थ्रू पैसे निवेश करते हैं तो पैसे पर रिस्क कम हो जाता है। जैसे कि अभी फंड के एनएवी का प्राइस ऑल टाइम हाई पर है। अगर मानते हैं मार्केट में कोई तीन चार परसेंट का बड़ा करेक्शन हमें आने वाले टाइम में एक दो महीने के अंदर मिलता है और हमने एसआईपी के थ्रू पैसा निवेश किया है, तो यहाँ पर तो दोस्तों करेक्शन के टाइम जब हमें यूनिट मिलेंगी तो वो कम प्राइस के हिसाब से मिलेंगी, तो इससे क्या होगा, जो आज की हाई प्राइस की यूनिट है वो भी एवरेज हो जाएंगी। इसी तरह लॉन्ग टाइम में Mutual Funds के अंदर एसआईपी से निवेश करने से बेनिफिट यही मिलता है, हमें यहाँ पर करेक्शन के टाइम पे भी यूनिट मिल जाती हैं, जिससे हमारे पैसे पर रिस्क कम हो जाता है। लेकिन एसआईपी के लिए आपको एक ऐसे Mutual Fund plan जरूर चाहिए जहां पर आपको एक अच्छा रिटर्न मिल पाए और आप कम पैसे निवेश करके कंपाउंड रिटर्न से एक बड़ा फंड भी बना सकें। क्योंकि दोस्तों अगर आपको एसआईपी शुरू करनी है तो उसके लिए अगर रिटर्न फंड में अच्छा मिलेगा तभी आप एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाएंगे। और हम दोस्तों आज जो लेकर आए हैं वो एक सबसे जबरदस्त फंड है, निप्पॉन इंडिया का ग्रोथ फंड। दोस्तों ये फंड काफी जबरदस्त है और फंड का पोर्टफोलियो काफी स्ट्रॉन्ग है। अगर रिटर्न की बात की जाए तो फंड का अभी तक एनुअलाइज्ड रिटर्न है 20.47% और लास्ट फाइव ईयर में फंड ने रिटर्न दिया है 31.43% लास्ट थ्री ईयर में thirty percent, last one year में फिफ्टी नाइन परसेंट और सिक्स मंथ में फंड ने twenty six point six four percent का रिटर्न दिया है। यानी कि दोस्तों इस फंड के अंदर जब से फंड लॉन्च हुआ है तब से लेकर अब तक काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न है और पिछले चार साल में फंड ने काफ़ी ज़बरदस्त रिटर्न बना कर दिया है। बीस परसेंट का रिटर्न है फंड का एनुअलाइज और इतना ही रिटर्न अगर हमें मिल जाता है। यहाँ पर अगर हम पैंतालीस सौ रुपये मंथली यानी कि साढ़े चार हज़ार रुपये एस I P के थ्रू छः साल के लिए निवेश करते हैं और रिटर्न बीस परसेंट का हमें मिलता है तो यहाँ पर हम तीन लाख चौबीस हज़ार रुपये का निवेश करके तीन लाख तीन हज़ार रुपये का रिटर्न पाएंगे और यहाँ पर हमारे पास कुल फाइनल वैल्यू होगी हमारे पैसे की छह लाख सत्ताईस हज़ार छह साल में। लेकिन अगर हम बारह साल तक एस I P को कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर हम छह लाख अड़तालीस हज़ार रुपये एस I P के थ्रू निवेश करके छब्बीस लाख बानवे हज़ार रुपये फंड पाएंगे और यहाँ पर रिटर्न बीस लाख चवालीस हज़ार। लेकिन दोस्तों अगर हमारा टारगेट है एक करोड़ रुपये फंड बनाने का तो यहाँ पर अगर हम उन्नीस साल तक इस साढ़े चार हज़ार रुपये मंथली एस I P को निवेश करते हैं तो कुल मिलाकर दस लाख छब्बीस हज़ार रुपये का निवेश करके हम एक करोड़ सोलह लाख रुपए तक फंड बनाएंगे। एक करोड़ पाँच लाख रुपए का इसमें रिटर्न हमें मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों निप्पॉन इंडिया के इस फंड के अंदर जो पोर्टफोलियो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो हमें एक बार पोर्टफोलियो पर भी नज़र डालनी चाहिए ताकि हमें पता चले कि कहाँ पर हमारे पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों कुल मिलाकर यहाँ पर है 95 कंपनी जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। और दोस्तों ये मिड कैप कैटेगरी का फंड है तो यहाँ पर एक से एक दमदार मिड कैप कंपनी शामिल है पोर्टफोलियो के अंदर। इसमें टॉप होल्डिंग की बात की जाए तो power finance corporation, Cholamandalam finance holding company, supreme industry, Voltas limited, the federal bank, Fortis health care, यानी कि कुल मिलाकर दोस्तों ऐसी 95 कंपनी जिनके अंदर लगातार हमें रिटर्न काफी जबरदस्त मिला है। तो यहाँ पर हम इस फंड में आज भी पैसे को निवेश करते हैं तो पोर्टफोलियो स्ट्रांग होने की वजह से फंड में हमें बेहतरीन रिटर्न मिल सकता है। फंड का दोस्तों सबसे ज्यादा पैसा अदर सेक्टर की कंपनीज में 21%, फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर 19%, सर्विसेज में 14%, health care, automobile sector, capital goods और केमिकल सेक्टर के अंदर फंड के पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों एनएवी का प्राइस फंड का चार हजार तीन सौ चौहत्तर रुपये है, यानी कि आप जो पैसा निवेश करते हैं और जो भी एनएवी का प्राइस होता है तो आपको करंट एनएवी के प्राइस से यूनिट अलॉट की जाती है। जबकि यहाँ पर रेटिंग फंड की शानदार फोर है और तीस हजार आठ सौ अड़तीस करोड़ रुपए इस फंड का यूएम है। यानी यहाँ पर अभी फंड का यूएम जैसे जैसे आगे बढ़ेगा वैसे वैसे इस फंड के अंदर हमें और भी जबरदस्त ग्रोथ मिल सकती है। फंड के अंदर एसआईपी के थ्रू आप कम से कम सौ रुपए से भी निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। और दोस्तों फंड का बीटा है जीरो पॉइंट नाइन फोर, यानी कि यहाँ पर फंड में कम रिस्क के साथ हमें जो प्रॉफिट है वो काफी बेहतर मिला है, क्योंकि फंड का बीटा अगर एक से कम होता है तो यहाँ पर दोस्तों फंड के अंदर कम रिस्क के साथ प्रॉफिट बेहतर मिल पाता है, जबकि फंड का एक्सपेंस रेशियो खर्चा जीरो पॉइंट एट जीरो है। यानी कि यहाँ पर आप जो भी एसआईपी के थ्रू पैसा निवेश करते हैं तो मंथली बेसिस पर तो यहाँ पर जो भी एक्सपेंस रेशियो होता है ये पैसे काट कर आपको एनएवी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। एग्जिट लोड है एक परसेंट, अगर आप एक महीने से पहले पैसे को निकालते हैं तब, और रिटर्न पर दोस्तों अब आपको एक साल से पहले बीस परसेंट का टैक्स देना होता है। एक लाख पच्चीस हजार से ज्यादा प्रॉफिट पर साढ़े बारह परसेंट का L T C G tax. Rupesh Patel संजय दोषी और किंजल फंड को मैनेज कर रहे हैं। दोस्तों निप्पॉन इंडिया एएमसी काफी बेहतरीन एएमसी है। पांच लाख करोड़ रुपए से ज्यादा इस एएमसी का यूएम है। एसेट के हिसाब से रैंक फोर नंबर पर है और 1995 को ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों Mutual Fund plan के अंदर अगर हम एसआईपी के थ्रू थोड़े थोड़े पैसे भी निवेश करते हैं और हमारा टारगेट अगर एक बड़े फंड बनाने का है तो यहाँ पर हम कम पैसे निवेश करके भी उस टारगेट को पूरा कर सकते हैं। हो सकता है शॉर्ट टर्म में आपको थोड़े बहुत करेक्शन मिल जाए, लेकिन अगर आपका टारगेट लॉन्ग टाइम पैसे निवेश करने का होता है तो यहाँ पर आप अपने कम पैसे निवेश करके भी एक बड़े फंड बनाने के टारगेट को पूरा कर पाते हैं। शॉर्ट टर्म में हो सकता है आपको करेक्शन मिल जाए, क्योंकि मार्केट में कभी भी कोई करेक्शन आ सकता है। अगर कोई भी छोटा सा मार्केट के अंदर इवेंट आता है नेगेटिव, तो उसका इम्पैक्ट भी मार्केट पर दिखाई देता है। इसलिए अगर आप निवेश कर रहे हैं तो ये आप जरूर देख लें कि यहाँ पर आप जो पैसा निवेश कर रहे हैं उस पर कितना रिस्क ले सकते हैं और आपका टाइम पीरियड क्या है। क्योंकि दोस्तों अगर आप आठ से दस साल तक पैसे को निवेश करते हैं एसआईपी के थ्रू तो फिर रिस्क बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, क्योंकि शॉर्ट टर्म के सारे करेक्शन को आप आसानी से फेस करने के बाद भी काफ़ी अच्छा रिटर्न बना सकते हैं। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।